समय वो आया कहा उन्होंने कि मैं बकसर का विकास करूँगा और विकास करने के लिए उन्होंने कहा आगे जितने गरीब लोग खीला पर बसे हुए हैं सब लोग सांतिन नगर में चले जाएं नहर पर बस जाएं आपका यहां नई बजार पोखरा है वहां बस जाएं जहां बि कदमा कुछ हुआ उसमें कुछ हुआ अभी भी एक मुकादमा हुआ था आठ आधमी को इनकरूट्मेंट ढ़ने के लाम पर हम लोगों ने पहले उसका नकल लिया हाई कोट का दीम साहब को दिया और इस दियों के बीदिया कहा कि देखे साहब यही है और सीयों से भी कहा, आगे देखे, आठ आदमी के अलबा नवा आदमी के नाम लेगे, इसके बावजूद भी मैडम है, चुनाओं के बाद चुपके से गई हैं, और नबे गरीबों का घर उजार दिया, नबे गरीबों का घर उजार दिया, बहुत गलत हैं, पिहार सरकार के जमीन में बसे हुए हैं, उनको बैकल्पिक बवस्था करने के बाद ही कानून के मुता भी कटाना चाहिए, अब हम लोग उसके लिए लड़ाई लड़ रहें, इस दियो साहब ने भी मुझ से कहा, आकि आप कोई जारेगा नहीं, जहां लोग है रहें, और से लोगों से भी है, उसमें हैं, आपके A-D-M हैं, बक्सर S-D-O हैं और D-S-P बक्सर हैं, तीन आदमी, चार आदमी हैं कमिंटी, और इंको आरी करेंगे उसका, लेकिन एक बात मैं आपके माध्यम से, दी-म साहब से कहना चाहूँगा, दी-म सहाब आदमी आकास में नहीं सकता है, ना पताल यह सहर बक्सर जिला है जिला फरब के गरीब लोग यह आते हैं यहां नहीं जाता है यह रोड़ पर भी भूजना बेच के आप पाँच बच्चा जिला देता है आप अगर उनको बेदखल करते हैं तो पाँच आदमी के साफमेकने के नाम पर कभी बिहार सरकार जमिन के नाम पर हटाते हैं यह ठीक नहीं अब हमारी लड़ाई रूरूखर ओगी मैं अभी कह अब होने का मतलब आप पूलिस से पिटवा दीजिएगा हमारा माथा फूट जाएगा लेकिन हम बक्षर सहर से जिस जमीन पर हैं उस जमीन पर से नहीं हटेंगे यह हमाई आप से काथ